हम्म, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो आज हम करेंगे कोलन क्लासिफिकेशन का CHAPTER नंबर एच। इस सीरीज़ के अंदर आज हम एच CHAPTER कर रहे हैं। आपको जैसे ध्यान हो कि हम कोलन जो है सारी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यूट्यूब पे उपलब्ध करवा रहे हैं। इसी प्रकार जो ddc है उसकी दो तीन क्लासें हो चुकी हैं और वो भी फ्री के अंदर करवाएंगे आगे एडवांस तक। और इसी के अंदर हम cc और जो ट्रिपल सी है और जो डबल ए सी आर है उसको भी कंप्लीट करवाएंगे। तो आप देखते रहिए हमारे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको करवाया जा रहा है, इसलिए आप इसको लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए आज शुरू करते हैं क्लास, जिसके अंदर एच geology क्लास है। तो एच geology जो क्लास है वो एक कैनोनिकल क्लास है, यानी कि प्रमाणिक वर्ग क्लास है, जिसके अंदर खुद क्लास का फॉर्मूला ना होकर जो आगे प्रमाणिक वर्ग हैं उनके फॉर्मूलाज दिए गए हैं। इसके अंदर देखने वाली बात ये है कि जो एच वन से लेके एच एट तक जो है कैनोनिकल क्लास है, बट कई जो क्लासेस हैं उनके तो फॉर्मूलाज दिए गए हैं, लेकिन कई क्लास जो हैं वो सीधी ही कैनोनिकल को भी सब कैनोनिकल के अंदर डिवीजन किया हुआ है। तो एच थ्री, एच फोर और एच फाइव क्लासेस हैं वो तो कैनोनिकल क्लासेस हैं। अब कैनोनिकल क्लासेस कैसे हैं देखते हैं। एच फोर देखें, एच फोर पे चलते हैं, एच थ्री पे चलते हैं पहले। ये देखें एच थ्री, एच थ्री को आगे कैनोनिकल के अंदर डिवीजन किया हुआ है। H three, H four, H four को भी देखिए, इसका कोई फॉर्मूलाज नहीं है, इसको भी आगे कैनोनिकल के अंदर डिवीजन किया हुआ है। और एच फाइव ये भी कैनोनिकल है सीधी। तो फॉर्मूलाज जो हैं वो कौन सी क्लासें हैं, एच वन, एच टू और एच सेवन। देखें एच वन, एच वन का फॉर्मूला दिया हुआ है और आगे एच टू पेट्रोलॉजी, और जो नेक्स्ट है वो है एच सेवन इकोनॉमिक geology. तो आइए शुरू से देखते हैं क्लासेस। जो एच वन क्लास है मिनरलोजी, मीन्स जो भूगर्भ के अंदर स्थित खनिज है उसके बारे में है। जैसे मान लो डायमंड हो गया, रूबी हो गया, इसी तरह के जो हैं इसके अंदर दिए हुए हैं। जो इसकी पर्सनैलिटी है वो अपने ई केमिस्ट्री से भी ला सकते हैं और कुछ एक इसके अंदर दिए हुए हैं। जो इसकी एनर्जी है उसके अंदर अपने को एक बार तो मेंशन किया हुआ है, उसके बाद में जो नेक्स्ट है इसका वो अपने को जी बायोलॉजी से लाना है। इसकी जो एनर्जी है, किसकी एनर्जी है, ये एच वन की एनर्जी है। तो इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं अपने को, फिर ज़्यादा समझ आ जाएगा। जो यहाँ तक आठ सौ चौंसठ तक है, इसका एक एग्जांपल देखते हैं अपने कैसे इसको सॉल्व करना है। जैसे देखिए एग्जाम्पल है अपने पास क्लासिफिकेशन ऑफ डायमंड। ये देख लें आप एग्जांपल क्लासिफिकेशन ऑफ डायमंड। अब देखें अपने को यहाँ पे समझ आ रहा है जो डायमंड, डायमंड का मीन्स डायमंड मीन्स यानी कि एक प्रकार का हीरा। तो ये कहाँ से निकलेगा? ये निकलेगा भूमि से। तो अपने को पता लग गया कि क्लास कौन सी होगी, geology यानी भूविज्ञान। तो इसका नंबर अपने देखते हैं अपनी क्लास के अंदर जाके। तो जब अपने एच वन के अंदर जाते हैं, एच वन की जो पर्सनैलिटी है उसके अंदर नीचे चलते हैं अपने, तो नाइन वन पे अपने को क्या मिलता है, डायमंड मिलता है। तो अपने लगाएंगे एच वन पर्सनैलिटी के अंदर नाइन वन। तो एच वन लगा के इसको क्या लिखेंगे, एच वन और नाइन वन। ये नंबर हो गया डायमंड का। अब रह गया पीछे क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन देखने के लिए अपने पहले तो इनवर्ट्स के अंदर जब देखते हैं अपने एनर्जी के अंदर तो अपने को नहीं मिलता ये, यहाँ तो नहीं है। तो फिर अपने को यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि जो इसमें जो वन है उसको एज ए यानी कि सब डिवाइस किया हुआ है जो जी बायोलॉजी का वन है उसकी तरह। तो जी बायोलॉजी के अंदर जाके अपने वन यानी क्लासिफिकेशन का नंबर ढूंढते हैं। तो इसकी एनर्जी के अंदर आके अपनों ने यानी कि वन से आगे देखा, जैसे वन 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 पे क्या लिखा हुआ है, क्लासिफिकेशन। तो ये वन वन एज ए वहाँ पे एनर्जी के अंदर अपने यूज़ कर सकते हैं एच वन की, एच वन की एनर्जी के अंदर अपने वन वन यूज़ कर सकते हैं। तो वन वन क्लासिफिकेशन का नंबर है, आप यहाँ पे पेंसिल से नोट भी कर सकते हैं। तो वन वन अपने लगा देंगे, कोलन लगा के वन वन लिख देंगे। तो कोलन का निशान और वन वन, ये इसका आंसर हो गया। तो एच वन का अपने जो प्रॉब्लम है वो सॉल्यूशन हो गई। नेक्स्ट करते हैं अपने, आइए नेक्स्ट देखें। नेक्स्ट है पेट्रोलॉजी। पेट्रोलॉजी के अंदर क्या चीज़ें दी हुई हैं? पेट्रोलॉजी के अंदर दी हुई हैं चट्टानें, विभिन्न प्रकार की जो चट्टानें हैं वो इनके अंदर दर्शाई गई हैं। तो इसका फॉर्मूले के बाद यानी कि इसके अंदर कुछ बताने वाला तो नहीं है, लेकिन इसको अपने पेट्रोलॉजी को एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। तो इसका एग्जाम्पल लिया हुआ है अपनों ने, यानी कि इसका एग्जाम्पल है जेनेसिस ऑफ मार्बल। अब मार्बल से अपने को सीधा स्ट्राइक होएगा कि ये भूविज्ञान से बात हो रही है मार्बल की। तो geology की क्लास के अंदर अपने इनको ढूंढेंगे। तो जब अपने एच टू पे गए, जब अपने एच टू पे गए तो एच टू के अंदर अपने को मार्बल ढूंढना है। तो जब नीचे नीचे अपने नेक्स्ट नेक्स्ट जाते जाएंगे तो अपने को मार्बल मिलेगा। ये देखें टू वन थ्री थ्री पे मार्बल है। तो ये पर्सनैलिटी के अंदर मिला अपने को, तो इसको नोट कर लेंगे।
ये देखें टू वन थ्री थ्री पे मार्बल लिखा हुआ है, तो इसको अपने नोट कर लेंगे, ये पर्सनैलिटी के अंदर मिला अपने को, तो इसको नोट करें। ये है पर्सनैलिटी का टू वन थ्री और थ्री, तो ये रहेगा जेनेसिस। अब इसको ढूंढते हैं, तो इसको ढूंढते हैं अपने। तो ये देखें इसकी जब एनर्जी पे आते हैं अपने, यानी कि एच टू की एनर्जी जो है ना, ये एच टू यहाँ से शुरू है, तो इसकी जो एनर्जी है लास्ट के अंदर अपने देखते हैं। एनर्जी के अंदर एक बात लिखी हुई है, इसके अंदर जो एनर्जी है वो कहाँ से लानी है, same as mineralogy expert eight, यानी कि एच वन जो है ना मिनरलोजी, उसकी एनर्जी को लेना है सिर्फ एट को छोड़कर, आठ को छोड़कर बाकी अपने यूज़ कर सकते हैं। तो अपने चलते हैं उस पर एच वन पे। एच वन पे जब हम आए तो एच वन की एनर्जी पे आए, एनर्जी के अंदर अपने नीचे जाएंगे, ये देखिए सोलह पे क्या है, जेनेसिस पड़ा है, तो इसको एज ए अपने उसकी एनर्जी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें जब एनर्जी यूज़ करेंगे तो कोलन का निशान लगा के सिक्सटीन इसके आगे लगा देंगे। तो ये लिखें पहले यहाँ पे जो मेन क्लास है वो एच और टू, यानी कि एच टू तो अपने लग गया ना, एच टू किसका लगा देखें, एच टू अपनों ने लगाया पेट्रोलॉजी का, ठीक है, विभिन्न प्रकार की ये क्या है, चट्टानें हैं। तो उसके बाद में अपने मार्बल का लगा दिया, उसका हो गया टू वन थ्री थ्री, फिर कोलन का निशान लगा दिया। अब इसका नंबर क्या था, सिक्सटीन था, तो इसको क्या लगा दिया, सिक्सटीन लगा दिया। इसकी प्रॉब्लम सॉल्व। अब आते हैं एच थ्री पे, देखें एच थ्री के अंदर कुछ ज़्यादा अपने को टेंशन लेने की जरूरत है नहीं है, क्योंकि एच थ्री भी आगे कैनोनिकल के अंदर डिवाइड किया हुआ है। तो इसमें तो सिंपली कोई भी क्वेश्चन आएगा तो उसका सिंपल सीधा कर देंगे। जैसे मान लो क्वेश्चन आया फॉल्ट एंड फोल्डिंग, तो इसका सीधा ही हो जाएगा एच थ्री थ्री, इसमें तो कुछ देखने वाली बात है ही नहीं। तो आइए नेक्स्ट आते हैं एच फोर। एच फोर भी वही सेम चीज़ देखें, एच फोर के अंदर समझने वाली कोई चीज़ है ही नहीं है। एच फाइव के अंदर भी कुछ समझने वाला है ही नहीं है, क्योंकि इनको आगे परमाणिक वर्ग के अंदर डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो अब इसके बाद में देखें एच सिक्स जो है वो यहाँ पे मेंशन नहीं किया हुआ, बट जो विलिस की बुक है उसके अंदर इसको मेंशन किया हुआ है। एच सिक्स जो है वो देख भी लेते हैं अपनी क्या है। ये देखिए, ये देखिए पैलियंटोलॉजी यानी फॉसिल्स साइंस, जीवाश्म विज्ञान जो है एच सिक्स को दिया हुआ है। एच सिक्स के अंदर क्या चीज़ है, एच सिक्स के अंदर जो है इसकी जो पर्सनैलिटी है वो के यानी कि जूलॉजी के पी पक्ष से ली गई है, जियोलॉजी की पर्सनैलिटी से लिया गया। अभी एक एग्जांपल करेंगे तो आपको ढंग से समझ आ जाएगा। उसके बाद में इसकी जो यानी टाइम टाइम पक्ष है जो वो कहाँ से लिया गया है, उसके अंदर एक तो आपको एज वर्ड मिलेगा, एज लिखा मिलेगा तो आपको एच सिक्स से डिनोट करना है। एक तो एक उसके अंदर क्या लिखा हुआ, कोई जुरासिक लिखा हुआ या कोई एग्जाम्पल के अंदर लिखा हुआ, ऐसे वर्ड्स आएंगे। तो इसको कैसे करना है, इसका यानी कि जो टी है वो कहाँ से लेना है पहले तो ये देखें। जो इसका टी लेना है वो अपने को जो एच वन एच फाइव है उसके जो वर्ड्स हैं उनमें से उठाना है अपने को, और उनमें से उठा के जो एच फाइव है ना, एच फाइव को हटा के यहाँ पे ए लगा देना है। ए लगा के नेक्स्ट जो वर्ड है वो यूज़ कर लेने हैं। जैसे मैं जुरासिक, तो जुरासिक का नंबर जो है एच फाइव थ्री थ्री है, तो जो एच फाइव है उसको हटा के इसकी जगह पे कैपिटल ए लगा के थ्री थ्री यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे इसका एक एग्जांपल देखते हैं जो ज़्यादा समझ आएगा आपको। अब इसका एग्जांपल देखें, मैमल्स ऑफ जुरासिक एज। अब इसके अंदर गौर करने वाली बात है, इसके अंदर आपको वर्ड मिलेगा एक तो एज। अब देखें मैमल्स ऑफ जुरासिक एज, यानी कि एक तरह का जुरासिक एज के अंदर मैमल्स अपने को ढूंढना है। तो सबसे पहले तो पता लग गया अपने को एक तरह का यानी कि बात कर रहा है ये जीवाश्म की। तो जीवाश्म के लिए अपने ने एच सिक्स का यूज़ किया पहले तो, जो अपनी कैनोनिकल क्लास है कोलन के अंदर देखें जो एच सिक्स है जीवाश्म वाली वो क्लास यूज़ की, तो उसका अपनों ने क्या लगा दिया यहाँ पे एच सिक्स लगा दिया। अब देखिए आगे नाइन सेवन मैमल्स जो अपनों ने के जूलॉजी क्लास से लाया, यानी के जूलॉजी के जो पी पक्ष से है, मैंने बोला था आपको इसकी जो पर्सनैलिटी है वो जूलॉजी के के पक्ष से लानी है अपने को, ठीक है। तो वन है जो ये इसके आगे जो वन है, वन का मतलब वर्ड जुरासिक एज, यानी कि जो जुरासिक वर्ड था उसकी बात हो रही है, तो उसका वन लगा दिया। अब इसके बाद में अपनों ने ये ए थ्री थ्री, जैसे मान लो टाइम का तो लग गया इन्वर्टेड कोमा ऊपर सिंगल इन्वर्टेड कोमा। अब three three A three three कैसे लगा ये देखें। इसके लिए अपनों ने सबसे पहले देखो जुरासिक एज का नंबर ढूंढना है। अब जुरासिक का नंबर कैसे लाए अपने, मैंने आपको क्या बोला था, जो इसके अंदर अपने यूज़ करते हैं, जो इसकी जो सिक्स की जो यानी कि टाइम पक्ष होगा वो यूज़ होगा एच फाइव के अंदर ही, लेकिन एच फाइव को हटा के उसके आगे अपने नंबर लगाते हैं। जैसे मान लो जुरासिक का क्या नंबर था एच फाइव थ्री थ्री, तो एच फाइव को हटा के ए थ्री थ्री कर देंगे, तो ए थ्री थ्री यहाँ पे लगाएंगे, जैसे देखो ए थ्री थ्री, तो ये इसका क्या हुआ आंसर हो गया। जो एच सिक्स है वो तो लग गया पैलियमटोलॉजी का।
और नाइन सेवन जो है इसके आगे ये लगाया है, ये के जूलॉजी के पी पक्ष से लाए हैं तो इसके साथ सीधा जुड़ेगा ये नाइन सेवन। तो नाइन सेवन मैमल्स का इसके साथ यूज़ हो गया। और डॉट स्पेस यानी स्पेस से पहले डॉट फिर वन लगाया वर्ड का, जो अपने स्पेस आइसोलेट से लेके आए। उसके नेक्स्ट में A three three Jurassic age, Jurassic age मैंने अभी आपको बताया जो H five three three Jurassic है उसमें से एच फाइव के स्थान पर ए का यूज़ करना है, अर्थात क्या बन गया ए थ्री थ्री यानी ए थ्री थ्री, ये इसका आंसर हो गया। और इसके अंदर एक एग्जांपल और सिंपल सा लेते हैं अपने, ये तो अपनों ने अभी कर दिया मैमल्स वाला। नेक्स्ट है dynamic of underground water, dynamics आ गया, डायनेमिक्स के अंदर सीधा जाएंगे अपने डायनेमिक्स के अंदर, डायनेमिक्स geology पे, ये देखें डायनेमिक्स geology पे आ गए। अब डायनेमिक geology के अंदर अपने को क्या ढूंढना है, अंडरग्राउंड वाटर। अब अपने को पता कैसे लगेगा ये क्लास कौन सी है, अंडरग्राउंड वाटर यानी कि भूमि के अंदर की बात हो रही है, तो ये क्लास होगी अपनी कौन सी, जी ओ सॉरी एच geology. तो देखिए अंडरग्राउंड वाटर का नंबर, तो अपने ढूंढते हैं अंडरग्राउंड वाटर का नंबर। तो अंडरग्राउंड वाटर का नंबर देखिए, ये देखिए H four two two four, H four two two four, तो ये सेम टू सेम नंबर अपने उतार देंगे H two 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 four, H two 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 four. अब इसके अंदर नेक्स्ट और लास्ट जो है वो एच सेवन इकोनॉमिक geology. अब इसके अंदर सिर्फ इसने क्या किया है, फॉर्मूलाज दिया दिया है, उसके अंदर नीचे कुछ नहीं लिखा है, लेकिन जो blis की बुक है उसके अंदर इसकी डिटेल दी हुई है। एच सेवन के बाद में पर्सनैलिटी और colon energy E come to P. इसके अंदर पर्सनैलिटी कहाँ से लेनी है, पर्सनैलिटी जो एच वन जो प्रमाणिक वर्ग है उसकी जो पर्सनैलिटी है वहाँ से ई की और एफ की पर्सनैलिटी से अपने ले सकते हैं। और एनर्जी कहाँ से लेनी है, एनर्जी एच वन के ई से, जो एच वन की ई है सेम एज यूज़ होगी एच वन की, ये एच वन है, इसकी जो ई है वो सेम एज वहाँ पे इसकी जगह यूज़ करना है। अब इसका एक एग्जांपल लेके बता देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। तो चलिए एग्जांपल करते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल है कॉपर डिपॉजिट इन राजस्थान। अब कॉपर डिपॉजिट यानी कि राजस्थान के अंदर कॉपर के भंडार, तांबे के भंडार। अब देख लो भंडार यानी कि मीन्स अपने को भूविज्ञान की बात हो रही है, तो सबसे पहले तो अपने क्लास लगा देंगे एच geology एच। अब देखो तांबे के भंडार मीन्स इकोनॉमिक्स की बात हो रही है यहाँ। जो एच सेवन है वो क्या है, आर्थिक भूविज्ञान यानी इकोनॉमिक्स, तो अपने इसके अंदर उसको यूज़ करेंगे। तो एच सेवन पहले लगा दिया। अब फिर क्या देखा अपनों ने, कॉपर डिपॉजिट, तो देखते हैं अपने। अब इसमें एक चीज़ दी हुई है, जो पर्सनैलिटी है वो कहाँ से लानी है, एनर्जी यानी कि ई जो केमिस्ट्री है उसके पी से भी ला सकते हैं। तो जाहिर सी बात है जो कॉपर है अपने को वो जो ई केमिस्ट्री है उसकी पी पक्ष से ही मिलेगा।
तो अपने चलते हैं केमिस्ट्री वाली क्लास के अंदर कॉपर का नंबर ढूँढने। तो ये देखिए वन वन थ्री पे कॉपर का नंबर अपने को मिल गया। तो इसको एज ए पर्सनैलिटी वहाँ पे यूज़ करेंगे। तो एच सेवन के बाद आप डायरेक्ट लिख दें वन वन थ्री। उसके बाद में क्या रह गया, राजस्थान। तो राजस्थान को यूज़ करेंगे आगे। तो राजस्थान का नंबर तो अपने को पता ही है डॉट चौवालीस सैंतीस, जो कि अपने स्पेस आइसोलेट से लेके आएंगे। और उसके बाद में डिपॉजिट का नंबर देखो। डिपॉजिट अब देखो आप इसके अंदर अपने को क्या बोला गया था, एक तो आप अपने क्या यूज़ कर सकते हैं, आप एक यूज़ कर सकते हैं आप इसके अंदर एच वन ई और एफ, तो ये तो पर्सनैलिटी के लिए हो गया। एनर्जी के लिए आप एच वन की एनर्जी यूज़ कर सकते हैं। अब एच वन की जो एनर्जी है उसके अंदर देखें आप, ये ये वन फाइव फाइव पे अक्रेंस लिखा हुआ है, इसको और भी बोल सकते हैं डिपॉजिट प्रोडक्शन भी बोल सकते हैं। तो इस, इसका ये जो नंबर है अपने वन फाइव फाइव वहाँ पे यूज़ करेंगे एज ए डिपॉजिट के तौर पे। तो इसके बाद में अपने एनर्जी का निशान लगाते हैं, वन फाइव फाइव लगाते हैं और उसके बाद में डॉट लगा के फोर फोर थ्री सेवन। ये आपको बेसिक से लेके एडवांस तक मैंने क्वेश्चन करवा दिए। आई होप आपको एच जियोलॉजी की क्लास समझ आई होगी। अगर नहीं आई तो आप कमेंट करें, मुझसे और पूछें ताकि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर सकूं। आज की क्लास देखने के लिए धन्यवाद।